ये औरतों को बहुत ज़्यादा लिबरल लोग ना अपनी तरफ अट्रैक्ट करते हैं, नौजवानों को तो छोड़िए, औरतों को बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करते हैं। और सबसे पहली चीज़ ये कहते हैं कि औरतों को पर्दे का हुक्म है, मर्दों को पर्दे का हुक्म क्यों नहीं है? मर्द और औरत जो है वो बराबर है। मर्द और औरत क्या है? बराबर है। जो मर्द कर सकता है वो सारी चीज़ें कौन कर सकती है? औरत कर सकती है। आपको दीन इस्लाम नीचे करता है, इसीलिए आपको चादर ओढ़ने को कहता है। और बाजू में जो बैठा हुआ है, क्या नाम है उसका? मर्द। बाजू में जो बैठा है मर्द, उसको ऊपर रखता है, इसलिए वो पर्दे का हुक्म उसको अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नहीं दिया। यही कहकर दीन इस्लाम से दूर किया जाता है। मैं दीन के ऊपर बाद में आता हूँ, पहले इन लोगों का काला छट्टा इन्हीं के सामने खोलता हूँ, इन्हीं के सामने। मुझे बताओ, आप कह रहे हो Mard Aur Aurat Me Koi Farq Nahi Hai, गोरे, मर्द और औरत में कोई फ़र्क नहीं है। आर्मी में सबसे ज़्यादा कौन होता है, मर्द होते हैं या औरत? लेडीज़ कौन है? आप बोलो, मैं नहीं बोलूँगा। मर्द होते, औरत क्यों नहीं होती? क्यों नहीं होती औरत? नौजवान जो आज खड़े हुए सेना पर, बॉर्डर पर, सारे मर्द ऐसा खड़े हुए, लेडीज़ क्यों नहीं खड़ी है? वो तो हमारे इख्तियार में नहीं है ना, हम तो नहीं खड़े किया। खड़ा किसने किया? आप लोगों ने किया है। लिबरल लोग, गोरे लोग, आप लोगों ने खड़े किया। क्यों खड़े किया? पता चला आप खुद मानते हो कि मर्द जो है वो औरत से ज़्यादा पावरफुल है। आप खुद फ़र्क कर रहे हो मर्द और औरत में। अरे समझो, समझने की बात है, मर्द और औरत में आप खुद फ़र्क कर रहे हो तो सेना पे खड़ा करो जाकर लेडीज़ों को, क्यों नहीं खड़ा कर रहे हो? मर्द और औरत में फ़र्क करने वाले तुम खुद है। आप मुझे बताइए, क्रिकेट मैच होता है, नौजवान देखते क्रिकेट मैच होता है, एक तरफ लेडीज़ लोगों की टीम रखी है, दूसरी तरफ फ़र्क नहीं है, उन लोगों की बात बोल रहा हूँ मैं, अपनी नहीं, वो लोग कह रहे फ़र्क नहीं है। एक तरफ लेडीज़ क्रिकेट टीम रखी है, दूसरी तरफ जेंट्स क्रिकेट टीम रखी है, दोनों का मैच कराइए। ना ना ना, नहीं करा सकते। क्यों? अरे बोलेंगे लेडीज़ से हार गया। मतलब आप खुद चाह रहे हो कि ये दोनों में क्या है, फ़र्क है। आप लोगों से पता चल रहा है भाई, आपके अमल से पता कर रहा है, आप सिर्फ पब्लिक को उल्लू बना रहे हैं। क्या कर रहे हैं? उल्लू बना रहे हैं। और जो हमारी ख़वातीन है उसको बेवकूफ़ बना बनाकर अपने पास ले रहे हैं, लेकिन एक्चुअल में खुद आप अमल से बता रहे हो कि मर्द और औरत में फ़र्क है। पता चला ये खुद बेवकूफ़ आपको सिर्फ उल्लू बना रहे हैं, एक्चुअल में वो खुद मानते हैं कि मर्द और औरत में क्या है, फ़र्क है। अब आइए दीन इस्लाम की तरफ। जब इस्लाम कहता है मर्द और औरत में फ़र्क है, अल्लाह ने सिर्फ एक चीज़ बढ़ाई है, कुल लिल मुमिनीना यग़ुज़्ज़ु मिन अबसारिहिम। अल्लाह ने कह दिया ए मोमिनों की जमात, अपनी निगाहों को क्या करो, नीचे रखो, वयहफ़ज़ू फ़ुरूजहुम, और अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करो। ये बता दिया, ये मर्दों के लिए। वकुल लिल मुमिनात, ए मोमिनात यानी औरतों की जमात, यग़ुज़्ज़ुन मिन अबसारिहिन्ना, अपनी निगाहों को क्या करो, नीचे करो। वयहफ़ज़ना फ़ुरूजहुन्ना, और अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करो। वला युबदीन ज़ीनतहुन्ना, और अपनी ज़ीनत को ज़ाहिर ना करो। बस यही चीज़ अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बढ़ाया है। पता चला कि मर्दों को भी पर्दे का हुक्म है, मर्दों को भी पर्दे का हुक्म है। सिर्फ अल्लाह ने मर्दों को ये हुक्म दिया कि अपनी निगाहों को नीचे करो और अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करो। औरत के लिए एक चीज़ अल्लाह ने बता बढ़ा दिया, वला युबदीन ज़ीनतहुन्ना, और अपनी ज़ीनत को ज़ाहिर ना करो। और ये लिबरल लोग, मेरा आपसे ख़वातीन से भी खुसूसी एक सवाल है, अगर ख़वातीन पर्दा ना करे, अगर ख़वातीन पर्दा ना करे तो उसमें ख़वातीन का फ़ायदा है या मर्दों का फ़ायदा है? ठरकी मर्दों का किसका फ़ायदा है? मर्दों का। मेरे भाई आप एक बात समझिए, ये जो गोरे हैं, ये जो अंग्रेज़ है ना, इन्होंने क्या किया है <coughs> इन्होंने क्या किया है, कह दिया कि आप जो है हिजाब क्यों कर रहे हो, हिजाब मत करो। लेकिन एक्चुअल में दीन इस्लाम आपको सेफ्टी दे रहा है कि आप इन जो है अय्याश जो घूम रहे हैं, ये जो सांड घूम रहे हैं, इन लोगों से बच के चलो। अल्लाह ने ये सेफ्टी दी है आपको कि इन लोगों से बच के चलो। और ये लोग जो है आपके जहन में डाल रहे कि ये इस्लाम आपको पाबंद बना रहा है, आप इस बुरखे को क्या करो, निकाल दो। और एक्चुअल में वो अपनी मज़े चाहते हैं, आपकी मज़े नहीं चाहते। और जब इस्लाम बुरखा आपको पहनाता है, जब इस्लाम बुरखा आपको पहनाता है तो क्या औरत बाहर की चीज़ें देख सकती है? अरे देख सकती है ना, औरत बाहर की चीज़ें देख सकती है ना, देख सकती तो ग़ुलाम कहाँ से हुई, वो तो हर चीज़ देख सकती है। बस अल्लाह ने इन सांड से बचाने के लिए आपको किसका हुक्म दिया है? पर्दे का हुक्म दिया है। इंशाअल्लाह नमाज अजान के बाद देखते हैं बाकी बात। Mard Aur Aurat Me Koi Farq Nahi Hai, ये बात चल रही थी। तो मेरा ख्याल है तकरीबन इतना तो समझ गए होंगे कि ये खुद मानते हैं कि मर्द और औरत में क्या है, फ़र्क है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फ़र्क किया है, लेकिन जब मर्द और औरत में फ़र्क किया तो सारी जिम्मेदारी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने किसके ऊपर रख दी? मर्द के ऊपर रख दी। सारे काम मर्द करेगा। और यहाँ तक के यहाँ तक के कल को अगर तलाक भी हो जाता है, अल्लाह इस चीज़ से महफूज रखे हम सारे ही लोगों को, कल को अगर तलाक हो जाता है या खुला हो जाता है, तब भी वो जो बच्चे हैं उसकी जिम्मेदारी किसके ऊपर रहेगी? मर्द के ऊपर। इससे अच्छा कानून किसी और मज़हब का है? इससे अच्छा कानून, तलाक हो जा रही, खुला हो जा रहा, लेकिन जिम्मेदारी बच्चों की किसके ऊपर है? मर्द के ऊपर है। और ये भी गोरे उल्टा कर दिए, ये भी गोरे उल्टा कर दिए कि इन लोगों को उभारे कि अपने बच्चों को ले जाओ, अपने बच्चों को ले जाओ, और ख़वातीन के ऊपर सारी जिम्मेदारी लाकर बच्चों की भी डाल दिए। एक्चुअल में दीन इस्लाम जो है वो ख़वातीन को हमेशा ऊपर रखता है, नीचे नहीं लेकर आता है। और गोरे जो है वो ख़वातीन को ऐसा ऊपर से निकाल कर नीचे ले आते। तो हमें इसी चीज़ को समझना है।